नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में हम इन दो बुक की रिव्यू करने वाले हैं। बुक आपके सामने है यहाँ पे। ये दो बुक बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं आपके एग्जाम में, चाहे वो bpsc का एग्जाम हो, चाहे वो यूपीएससी का एग्जाम हो या अन्य एग्जाम, चाहे झारखंड में आने वाली जितनी वैकेंसीज होने वाली है उसमें जनरल साइंस एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करने वाला है। तो इस वीडियो में हम रिव्यू करेंगे इन दो बुक की, कौन सी बुक आपको पढ़नी चाहिए, कौन सी बुक आपको नहीं पढ़नी चाहिए और कितना टाइम आपको इसमें लगेगा। सबसे पहले यदि हम बात करें यहाँ पे इस बुक की, ये जनरल नॉलेज आपके पास बुक जरूर होगा, सामान्य ज्ञान हिंदी मीडियम में भी आता है और ये आपकी इंग्लिश मीडियम में भी ये बुक आती है lucent की। और इस बुक की हम यदि बात करें यहाँ पे तो इसमें आपको मिल जाएगा, जैसे हिस्ट्री हो जाएगा, उसके बाद आपका वर्ल्ड हिस्ट्री भी इसमें है, जियोग्राफी इसमें है, उसके बाद इंडियन पॉलिटी एंड कॉन्स्टिट्यूशन इसमें आपको देखने को मिल जाएगा। इसमें आपको physics, chemistry, biology means general science भी इसमें मिल जाएगा, कंप्यूटर साइंस इसमें आपको मिल जाने वाला है और कुछ मिसलेनियस सब जो इसमें सिलेबस है वो भी आपको मिल जाने वाली है। तो यहाँ पे ये जो बुक है ये कॉम्बो है, इसमें जितने भी सब्जेक्ट है, चाहे वो हिस्ट्री है, ज्योग्राफी है, चाहे जितने भी मैंने यहाँ पे चर्चा की, सारी की सारी यहाँ पे मिलने वाली है। जनरल साइंस भी इसमें आपको मिलने वाले हैं। तो यदि आप जनरल साइंस का पोर्शन करने वाले हैं तो इससे आप कर सकते हैं। जनरल साइंस का जो पोर्शन है मीन्स फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी का पोर्शन, वो काफी कम समय में इस बुक में आप कर सकते हैं। यदि आपके पास समय कम है तो जनरल साइंस का पोर्शन इस बुक से आप आसानी से कम समय में कर सकते हैं। साथ ही साथ इसमें आप, आपको समय लग जाएगा, हिस्ट्री वगैरह आप यदि पढ़ेंगे, इंडियन पॉलिटी पढ़ेंगे तो आपको थोड़ा समय लगेगा, लेकिन बहुत ज़्यादा यूजफुल है। दूसरी बुक की ओर हम चलेंगे, ये बुक है जनरल साइंस की बुक। के ही जनरल साइंस के इस बुक को हम यहाँ पे रिव्यू करने वाले हैं। जनरल साइंस का ये वाला बुक आप कुछ इस तरह से आपको दिखता हुआ लगेगा और यहाँ पे इसकी जो कीमत है दो सौ पचास रुपये है और आपको ये अमेज़ॉन वगैरह में, फ्लिपकार्ट में भी मिल जाएगा। लिंक मैं कोशिश करूँगा दे देने की। आपको बुक स्टोर में ये सस्ती दरों पे मिल जाएगी, डिस्काउंट्स में मिलता है, एक सौ साठ, एक सौ पचास रुपये तक में शायद आपको मिल जाए। अब यहाँ पे देखिए ये बुक जो है इसमें कंटेंट क्या क्या है। जैसा कि मैंने कहा कि फिजिक्स आपको सबसे पहले इसमें मिलेगा, याद रखेंगे सिर्फ इसमें जनरल साइंस की आपको सिलेबस मिलेगी और बहुत डेप्थ के साथ मिलेगी, पूरी की पूरी सिलेबस मैं दिखाने वाला हूँ। फिजिक्स में आपको जैसे मैकेनिक्स मिल जाएगा, मैकेनिक्स में यूनिट डायमेंशन है, मोशन है, न्यूटन्स लॉ ऑफ मोशन, ये क्लास नाइन वाला सिलेबस है बेसिकली, ये आपको यहाँ पे मिलेगा। उसके बाद हाइड्रोलिक्स की यहाँ पे कुछ चैप्टर मिल जाएंगे, फ्लोटेशन एंड आर्किमिडीज प्रिंसिपल, तो यहाँ पे बिल्कुल क्लास नाइन की, यहाँ पे क्लास इलेवन भी आप बोल सकते हो, surface tension, simple harmonic motion, wave and sound भी है इसमें, हीट टेम्परेचर वाली सिलेबस, थर्मोडायनेमिक्स भी आपको इसमें मिल जाएगी। उसके बाद इलेक्ट्रिसिटी, मैग्नेटिज्म। तो बेसिकली यहाँ पे आपको फिजिक्स की पूरी की पूरी सिलेबस आपको थियोरेटिकली मिलने वाली, कैसे लिखी गई है वो भी हम आगे दिखाएंगे। इसमें आपको ऑब्जेक्टिव टाइप की क्वेश्चन भी मिलेगी, किस तरह की मिलेगी वो भी मैं यहाँ पे दिखाने वाला हूँ। इसके बाद आते हैं साइंस एंड टेक्नोलॉजी, ये सेकंड आपको चैप्टर इसमें मिल जाएगा। इसमें साइंस टेक्नोलॉजी में क्या दिया गया देखिए, सैटेलाइट है, लॉन्च व्हीकल्स वगैरह है, इंडियन स्पेस प्रोग्राम है, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा। जैसे bpsc है, ठीक है, उसके बाद आपको यूपीएससी में भी बहुत ज़्यादा इससे सवाल पूछे जाते हैं, इंटरव्यू में भी बहुत ज़्यादा सवाल पूछे जाते हैं। आपके जो झारखंड के आने वाले एग्ज़ाम है उसमें भी ये इंपॉर्टेंट रोल प्ले करने वाला है साइंस एंड टेक्नोलॉजी पोर्शन, तो ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है यहाँ। उसके बाद केमिस्ट्री वाला पोर्शन है, तो केमिस्ट्री में भी यहाँ पर सिलेबस पूरी की पूरी दी गई है। यहाँ पे मैं बोलना चाहूँगा फिजिक्स वाला पोर्शन, उसके बाद ये साइंस टेक्नोलॉजी वाला पोर्शन ये ज़रूर करें। उसके बाद आप केमिस्ट्री कर सकते हैं, मगर केमिस्ट्री में बहुत ज़्यादा पकड़ आपको नहीं हो पाएगी, मुझे ऐसा लगता है। तो ये उसके बाद है बायोलॉजी वाला पोर्शन, बायोलॉजी आप अच्छे से करें। बायो में आप यहाँ पे देख पा रहे हैं ये सिलेबस पूरी की पूरी दी गई है। उसके बाद हम डिटेल में आते हैं, अब फिजिक्स में किस तरह से दी गई है। आपको फिजिक्स में इस तरह बिल्कुल थियोरेटिकल चीज़ें बताई गई हैं, प्रत्येक चैप्टर की थ्योरी बताई गई है। उसके बाद थ्योरी जब ख़त्म हो जाएगी उसके बाद पूरी फिजिक्स की एक ऑब्जेक्टिव आपको यहाँ पे मिलेगी, लगभग 500 से ऊपर यहाँ पे प्रश्न आपको मिलेंगे फिजिक्स के ऑब्जेक्टिव टाइप के प्रश्न। यहाँ पे आप देख पा रहे हो कुछ इस तरह के प्रश्न यहाँ पे आपको मिल जाएंगे, जो कि प्रीवियस ईयर के प्रश्न भी यहाँ पे आपको देखने को मिल जाए। एसएससी है, आरआरबी है, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट प्ले रोल करने वाला है, रोल प्ले करने वाला है डेफिनेटली एसएससी है, तो इस तरह से आपको मिलेंगी। उसके बाद है दूसरा है साइंस एंड टेक्नोलॉजी, इसमें भी इसी तरह से थ्योरी दी गई है, सैटेलाइट क्या होता है, इस तरह से आपको हाउसिंग बस क्या होती है, ये पूरी की पूरी चीज़ यहाँ पे दी गई है और इसकी भी ऑब्जेक्टिव टाइप की प्रश्न यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएंगी। इसके बाद आते हैं केमिस्ट्री पे। केमिस्ट्री का भी यहाँ पे पूरा सिलेबस दिया गया है और इसी तरह की ऑब्जेक्टिव टाइप की प्रश्न आपको यहाँ पे भी मिल जाएंगे। उसके बाद जो अगला पोर्शन है वो हमारा जो है वो जैसा कि मैंने कहा बायोलॉजी का पोर्शन, तो बायोलॉजी का पोर्शन भी आप अच्छे से कर सकते हैं, इसमें ऑब्जेक्टिव टाइप के प्रश्न अच्छे से दिए गए हैं, तो इस बुक को आप ले सकते हो। तो मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.